Suspense Hindi presenting the adventure of cardboard box.
झील के किनारे पे भीड़ देखकर डॉक्टर वॉटसन बोले, मुझे ये समझ नहीं आता, आखिर ये तमाशा ही ऐसे हर जगह क्यों खड़े हो जाते हैं? होम्स ने उत्तर दिया, क्योंकि हर तमाशाही चाहता है कि घटना की हर नई जानकारी उसे सबसे पहले पता चले, ये उनके स्वभाव में ही होता है। तभी इंस्पेक्टर लेस्ट्रेट होम्स से बोला, होम्स, हमें यहां झील में दो लाशें मिली है। इस पर होम्स बोला, तो क्या तुमने मुझे उनका क्रियाकर्म करने बुलाया है? यह सुनकर डॉक्टर वॉटसन और लेस्ट्रेट की हंसी छूट ही रही थी, लेकिन स्थिति की गंभीरता देखकर वो शांत रहे। लेस्ट्रेट ने कहा, होम्स, इन लाशों के एक एक कान गायब है। इस पर वॉटसन बोले, यह जानकारी हमारी काम की है, हमें शायद कार्डबोर्ड बॉक्स केस में इसका संबंध मिल सकता है होम्स। होम्स बोला, इन दोनों का कत्ल कैसे हुआ है यह तो हमें इनके फॉरेंसिक रिपोर्ट के बाद ही पता चलेगा। अगर इन्हें मार के झील में फेंका गया होगा तो इनके पेट में झील का पानी नहीं मिलेगा, लेकिन डूबो के मारे गए होने पर पानी जरूर मिलेगा। वैसे लेस्ट्रेट, आपने बोट क्लब वाले से पूछताछ की? लेस्ट्रेट बोला, हां, उसने बताया कि ये तीन दिन पहले यहां आए थे और किराए पर बोट लेके झील में गए, लेकिन वापस नहीं आए। होम्स बोला, क्या खाली बोट मिलने पर उसने कुछ नहीं किया? लेस्ट्रेट बोला, बोट वाले ने बताया कि लोग पैसे न देने के लिए अक्सर बोट छोड़कर चले जाते हैं, इसलिए उसने गंभीरता नहीं दिखाई। होम्स बोला, क्या इनके बाद कोई और भी बोट ले गया था? लेस्ट्रेट बोला, हां, मुझे बोट क्लब वाले ने बताया कि एक अधेड़ उम्र का आदमी इनके पीछे बोट ले गया था, लेकिन वो जल्द ही लौट आया। थोड़ी देर सोचकर होम्स डॉक्टर वॉटसन के साथ लाशों का मुआयना करने पहुंचा। वहां एक लाश स्त्री और दूसरी पुरुष की थी। उन दोनों का एक कान कटा हुआ था। होम्स को पुरुष की लाश के जेब से दो ट्रेन टिकट मिली। स्त्री के लाश की शक्ल देखकर होम्स के चेहरे पर अजीब से भाव उभर आए। Sherlock Holmes स्त्री की लाश को पहचानने की कोशिश कर रहा था। होम्स ने कहा, इन दोनों के सिर पे किसी भारी चीज से वार किया गया है, दोनों के सिर पे घाव है, इसी से जान गई है। लेकिन एक बात क्लियर है वॉटसन, इस स्त्री की लाश देखकर मिस सुजैन को भारी झटका लगने वाला है। फिर होम्स ने झील की बोटों की तरफ देखा। लेस्ट्रेट भी होम्स को ध्यान से देख रहा था। होम्स बोटों का मुआयना कर रहा था और उनके चप्पुओं को ध्यान से देखते समय होम्स के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान आ गई। अपराधी कितना ही शातिर हो, गलती कर ही देता है जिसे होम्स समझ लेता है। होम्स को हंसते देख लेस्ट्रेट बोला, होम्स, क्या आपको कोई सुराग मिला है? होम्स बोला, मैं बहुत कुछ समझ चुका हूं, लेकिन अभी मैं कोई फैसला नहीं करूंगा।
इंस्पेक्टर लेस्ट्रेट, आप मुझे लाशों की रिपोर्ट दीजिएगा, फिर मैं कुछ कह सकता हूं। ये बोलकर Sherlock Holmes और डॉक्टर वॉटसन वहां से होटल के लिए निकल गए, जहां येलगर के ओर से टेलीग्राम का जवाब आ चुका था। ये देख डॉक्टर वॉटसन समझ गए काम फिर से शुरू होने वाला है और उनका आराम करने इरादा फिर से नाकाम हो गया है। होम्स को तो जैसे इसी टेलीग्राम का इंतजार था। येलगर ने टेलीग्राम में लिखा था, डियर Sherlock Holmes, तुम्हारे कहे अनुसार मैं मेरी के घर गया था, लेकिन पड़ोसी द्वारा पता चला कि वो तीन दिनों से घर नहीं है। उसका पति जेम्स ब्राउनस भी शिप पर है। तुम्हारा मित्र येलगर। होम्स डॉक्टर वॉटसन से बोला, एक डिटेक्टिव हमेशा एक्टिव रहता है। बीच में ही वॉटसन बोले, हाँ हाँ जानता हूं जानता हूं, तुम मुझे आराम नहीं करने दोगे होम्स? Sherlock Holmes मुस्कुराया। फिर वो दोनों टेलीग्राम ऑफिस पहुंचे। होम्स ने इंस्पेक्टर लेस्ट्रिट को टेलीग्राम लिखा कि जेम्स ब्राउनस उसकी शिप पर है, उसे शिप निकलने से पहले गिरफ्तार कर लो। टेलीग्राम भेजने के बाद होम्स बोला, हाँ वॉटसन चलो, अब हम चैन से डिनर कर सकते हैं और एक नींद भी ले सकते हैं, चलो होटल चले। फिर दोनों होटल चले गए। अगले दिन उन्हें लेस्ट्रिट का टेलीग्राम मिला। टेलीग्राम मिलते ही दोनों पुलिस स्टेशन पहुंचे। लेस्ट्रिट ने ब्राउनस को शिप से गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस स्टेशन पहुंचने पर लेस्ट्रिट ने उन्हें बताया कि ब्राउनस ने बिना कुछ कहे ही सरेंडर कर दिया था। वो समझ चुका था कि खेल खत्म हो गया है, झूठ बोलने पर उसे उल्टा नुकसान होगा। होम्स ने देखा कि ब्राउनस आधी उम्र का हट्टा कट्टा और गंजा आदमी था। जैसा बोट क्लब के इंचार्ज ने बताया था, ब्राउनस एक स्टूल पर बैठा हुआ था। लेस्ट्रिट ने होम्स और वॉटसन के लिए चाय मंगाई थी। होम्स ने चाय का एक घुट पीते हुए लाशों की फोरेंसिक रिपोर्ट देखी। फिर लेस्ट्रिट से उस कार्डबोर्ड बॉक्स को लाने को कहा, जो इस केस का एक अहम सबूत था। लेस्ट्रिट ने वो बॉक्स टेबल पे लाके रखा। अब Sherlock Holmes की बारी थी। ब्राउनस भी ये जानने के किए उत्सुक था कि आखिर होम्स ने केस कैसे सॉल्व किया। अब Sherlock Holmes बोला, मैंने आपसे कहा था कि इस बॉक्स में एक अलग गांठ बांधी गई है। मैं ये देखते ही समझ गया था कि ऐसी गांठ स्टूडेंट नहीं बांध सकता, क्योंकि ये गांठ सिर्फ नाविक ही बांधते हैं। नाविक ये गांठ शिप पर ही बांधते हैं। और जब मुझे मिस सुजैन ने बताया कि ब्राउनस और फ्लेयरबर्न दोनों नाविक है, तब मेरा शक उन दोनों की तरफ गया। लेकिन यह दरिंदगी भरा काम सिर्फ एक ही इंसान का था। पर झील में मिली महिला की लाश पहचानने योग्य नहीं थी। लेकिन मुझे शक था कि यह मिस सुजैन की कोई एक बहन है, इसीलिए तो कान मिस सुजैन को भेजे गए होंगे। जब मैंने बॉक्स में मिले कान मिस सुजैन के साथ मिलाकर देखे, तब उसमें से एक कान मिस सुजैन के कानों के साथ काफी हद तक मिल रहा था। बायोलॉजिकली भाई बहनों का शरीर काफी समान होता है लेस्ट्रिट, और महिला की लाश देखते ही मुझे यह लगा कि यह सारा और मेरी में से कोई एक है, पर वो सारा तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि मैं उसके घर में पहले ही मिलने जा चुका था। जब हम सारा से मिलने गए थे तब वो हमसे मिल नहीं सकती थी, क्योंकि वो बीमार थी। लेकिन हमें यह तो पता चल गया कि वो जिंदा है और ठीक है, जो हमारे लिए काफी था। इसके बाद मैंने अपने जासूस मित्र को लिवरपूल में रह रहे मिस सुजैन की दूसरी बहन मेरी का पता लगाने को कहा।
येलगर के जवाब आने पर मैं समझ गया कि झील में मिली महिला की लाश मेरी की ही थी और मिस सुजैन को मिले बॉक्स में मेरी का ही कान काटकर भेजा गया था। पहले मुझे लिवरपूल में रहने वाले मेरी के दोस्त फ्लेयरबर्न पे भी शक था, क्योंकि वो भी नेवी में एक स्टुअर्ट था। वो भी बॉक्स पे ऐसी गांठ लगा सकता था, लेकिन मेरी की बोट में लगा खून और दूसरी बोट के चप्पू के आगे लगा खून मैंने देख लिया, जैसा बोट क्लब के इंचार्ज ने बताया था कि दूसरी बोट एक हट्टा कट्टा गंजा आदमी ले गया था, लेकिन वो फ्लेयरबर्न नहीं था। मेडे शिप जो मिस्टर ब्राउनस की शिप है, उस पर पूछताछ से मुझे पता चला कि उस दिन ब्राउनस ही दूसरी बोट ले गया था। वहां से मुझे कुछ और जानकारी मिली, जैसे मेरी और ब्राउनस के बीच कई बार झगड़ा होता था और घटना वाले दिन शिप के खराबी के कारण जब ब्राउनस जल्दी घर लौटा आया, तब अपनी पत्नी को तैयार होकर कहीं जाते देख उसे शक हो गया और उसे ने उसका पीछा किया। अपनी पत्नी को खुशी खुशी फ्लेयरबर्न से मिलते देख ब्राउनस का खून खोल गया। दोनों ट्रेन से ब्राइटन जा रहे थे। मौसम ठंडा और धुंधला था। एक बोट किराए पर लेकर दोनों बोटिंग करने निकल गए। ब्राउनस भी गुस्से से यह देख रहा था मेरी के धोखा देने पर वो काफी नाराज था और उसे मेरी से नफरत होने लगी। उसका दिल किया जैसे वो उसका गला दबा दे, इसलिए वो भी एक बोट लेकर उनके पीछे निकल गया। ब्राउनस को सामने देखकर मेरी और फ्लेयरबर्न के होश उड़ गए। गुस्से से भरे ब्राउनस ने भारी भरकम चप्पू का जोरदार वार फ्लेयरबर्न के खोपड़ी पर किया। फ्लेयरबर्न की खोपड़ी टूट गई और उसका खून बोट में फैलने लगा और उसकी जान चली गई। गुस्से से भरा ब्राउनस वही नहीं रुका और वैसा ही उसने मेरी के साथ भी किया। चप्पू के जोरदार वार से मेरी की भी मौत हो गई। फिर उसने दोनों का एक एक कान काट लिया और लाशों को पानी में फेंक दिया। उसने बोट और चप्पू को धोने की कोशिश भी की, लेकिन जल्दबाजी में वो ये कर नहीं पाया। फोरेंसिक रिपोर्ट में यही पता चला कि लाशों के पेट में पानी नहीं मिला। अगर उनको पानी में डूबो के मारा गया होता तो अपराधी झील में डूबी लाश का कान काट ही नहीं सकता था। यह कहकर Sherlock Holmes ने ब्राउनस की तरफ देखा। डॉक्टर वॉटसन और इंस्पेक्टर लेस्ट्रेड भी उसी की तरफ देख रहे थे। ब्राउनस बोला, आपकी इन्वेस्टिगेशन वाकई कमाल की है मिस्टर Sherlock Holmes. ब्राउनस अपने अपराध से जरा भी भयभीत नहीं लग रहा था। उल्टा वो Sherlock Holmes की तारीफ करते हुए बोला, आपने पूरी कहानी ऐसे बयां की जैसे आपने आपकी आंखों से पूरा अपराध होते देखा हो। हां, मैंने ही दोनों कत्ल किए हैं और मुझे अपराध स्वीकार करने पे जरा भी शर्म और हिचक नहीं है, क्योंकि मैं मेरी से प्यार करता था। वो मेरी पत्नी थी और मैं भी उससे वफादारी की उम्मीद करता था, लेकिन उसने मुझे धोखा दिया। हमारे बीच गलतफहमियां तब शुरू हुई जब उसकी छोटी बहन सारा हमारे घर आई थी। इस बीच सारा मुझे चाहने लगी, लेकिन मैंने उसके प्यार को स्वीकार नहीं किया। मैंने उससे कहा कि तुम पागल हो गई हो सारा, तुम जानती हो मैं मेरी का पति हूं। और सारा ने चिल्लाते हुए कहा, तुम उसे तलाक दे सकते हो। मैंने कहा, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं मेरी से बहुत प्यार करता हूं। जिस तरह तुम मुझे पाना चाहती हो वैसे ही मैं मेरी को खोना नहीं चाहता। सेरा चिल्लाते हुए बोली, अगर प्यार का मतलब पाना ही है तो मैं ऐसा करके रहूंगी। वो आपे से बाहर हो रही थी, लेकिन मैं अपनी पत्नी को धोखा नहीं देना चाहता था। फिर सैरा ने मेरी के दिमाग में मेरे खिलाफ जहर भरना शुरू कर दिया। उसने मेरी को भड़का दिया कि मैं गलत आदमी हूं। इतना ही नहीं मिस्टर होम्स, सैरा ने तो मेरी को यह भी समझाने लगी कि उसका पुराना दोस्त फ्लेयरबर्न उसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है और वो मुझे छोड़ दें। कुछ दिन बाद सैरा तो चली गई, लेकिन मेरी फ्लेयरबर्न से मिलने लगी। मैंने उसे चेतावनी भी दी, लेकिन वो मुझसे बहस करने लगी। उन्होंने तो शादी करने तक का सोच लिया था। और उस दिन जब मैंने मेरी को फ्लेयरबर्न से खुशी खुशी मिलते देखा, तब मैं गुस्से पे काबू नहीं कर सका। मैंने फ्लेयरबर्न को मार दिया। इंस्पेक्टर लेस्ट्रीट ने उसे टोकते हुए कहा, अगर तुम मेरी से इतना ही प्यार करते थे तो तुमने उसे क्यों मारा? ब्राउनस बोला, नहीं इंस्पेक्टर, मैं उसे मारना नहीं चाहता था। धोखा देने पर भी मैं उसे माफ करने को तैयार था। ब्राउनस हताश होकर बोला, लेकिन जब मैंने देखा कि वो फ्लेयरबर्न के लाश पे फूट फूट कर रोने लगी, जैसा वो उसके लिए सब कुछ हो, तब मैं गुस्से से पागल हो गया, क्योंकि ये मेरे लिए एक्सेप्टेबल नहीं था। इसलिए मैंने न चाहते हुए भी उसे मार दिया। और उसकी बहन सारा को सबक सिखाने के लिए मैंने उनके कटे हुए कान एक कार्डबोर्ड बॉक्स में डालकर सारा को भेज दिए। सारा तब मिस सुजैन के घर रह रही थी। मैं सारा को बताना चाहता था कि जो जहर उसने अपनी बहन के कान में भरा था उसका अंजाम क्या हुआ, लेकिन वो बीमार होकर वापस अपने घर चली गई और मेरा भेजा हुआ बॉक्स मिस सुजैन को रिसीव करना पड़ा, जबकि इस सब से उस बेचारी का कोई लेना देना ही नहीं था। होम्स बोला, ब्राउनस तुम मेरी को तलाक दे सकते थे, लेकिन तुम्हें अपराध नहीं करना चाहिए था। बाद में ब्राउनस को जेल भेज दिया गया। मिस सुजैन को भी पूरी घटना बता दी गई। अपनी एक बहन की करतूत के कारण दूसरी की जान जाने से वो बहुत नाराज थी। उसे ब्राउनस और फ्लेयरबर्न के लिए भी बुरा लगा और Sherlock Holmes ने यह केस भी सुलझा दिया। इंस्पेक्टर लेस्ट्रेट ने होम्स को मुस्कुराकर धन्यवाद देते हुए कहा, मिस्टर होम्स, आपकी सहायता के बिना शायद मैं इस केस को सॉल्व नहीं कर पाता। वैसे मेरे पास एक और किडनैपिंग का केस है, अगर आप चाहे तो। होम्स ने उसे कहा, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है लेस्ट्रीट, तुम यह केस जरूर सॉल्व कर लोगे। फिर Sherlock Holmes और डॉक्टर वॉटसन ने वहां से विदा ली और अपने घर के लिए निकल गए। और यह था the adventure of cardboard box.
दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूं आपको कहानी पसंद आई होगी। तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल Suspense Hindi को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम आपके लिए हमेशा ऐसी रोमांचक कहानियां लाते रहे। मिलेंगे अगली कहानी में, तब तक के लिए जय हिंद।